Welcome to Curiously Forever. मैं हूं Prashant Mavani. I hope you all are doing good. दोस्तों, आज आप सभी के साथ एक रियल लाइफ स्टोरी शेयर करना चाहता हूं। स्टोरी में किसी भी प्रकार की रुकावट ना आए, इसलिए पहले ही आपको बता देता हूं कि अगर आपको मोटिवेशनल कोट्स पसंद है तो चेक आउट Curiously Forever. ये सभी पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म्स पर अवेलेबल है। आज का वीडियो आपको पसंद आए तो please hit the like button. इस लेक्चर को दूसरे लोगों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। तो चलिए अब ये रियल स्टोरी की शुरुआत करते हैं। बात है 1965 की। उस समय भारत और पाकिस्तान के बीच में युद्ध चल रहा था। 22 सितंबर 1965 इस युद्ध का आखिरी दिन था। भारत और पाकिस्तान की बॉर्डर के नजदीक इंडियन एयरफोर्स का एक फाइटर जेट प्लेन उड़ रहा था। प्लेन के पायलट 36 साल की उम्र के एक स्क्वाड्रन लीडर थे। अचानक से उनके प्लेन को शॉर्ट किया जाता है, उनके प्लेन में आग लग जाती है और उनको इमरजेंसी इजेक्ट करना पड़ता है। आपको याद होगा 2019 का यह किस्सा जब हमारे अभिनंदन वर्धमान साहब, उनको इजेक्ट करना पड़ा, वो पाकिस्तान में लैंड हुए, फिर उनको गिरफ्तार किया गया। एंड I am sure आपको उसके बाद की प्रोसेस पता है। वैसे ही ये जो स्क्वाड्रन लीडर थे हमारे 1965 में, उनको भी इजेक्ट करना पड़ा और वो भी पाकिस्तान में लैंड होते हैं। जैसे ही वो ज़मीन पर गिरते हैं, कुछ ही सेकंड्स के अंदर पाकिस्तान की फौज जो है वहां पर पहुंच जाती है, उनको अरेस्ट किया जाता है, फिर एक जगह से दूसरी जगह पर उनको भेजा जाता है और फाइनली उनका इंटरोगेशन, उनको प्रश्न पूछे जाते हैं। उनको यह प्रश्न पूछा जाता है कि आपका नाम क्या है। वो कहते हैं कि मेरा नाम है kc cariappa. उनको पूछा जाता है कि आपकी पोस्ट क्या है, आपका रैंक क्या है। वो कहते हैं कि I am a squadron leader of Indian air force. उसके बाद जो उनको प्रश्न पूछा गया वो काफी अलग प्रश्न था। वो जनरली किसी को ऐसा प्रश्न नहीं पूछा जाता। और ये मैं बात कर रहा हूं कि उनको अरेस्ट किया गया, उसके कुछ दिनों के बाद की बात है कि उनको पूछा गया कि क्या आप भारत के जो general cariappa है उनके रिलेटिव हैं। जवाब में kc cariappa कहते हैं कि हां, मैं general cariappa साहब का बेटा हूं। यह बात पाकिस्तान के रैंक एंड फाइल, यानी कि Pakistan army, navy, air force, government के टॉप लोगों, सभी लोगों को यह खबर मिल जाती है कि ये जो kc cariappa है वो general cariappa साहब के बेटे हैं। और उस टाइम पर पाकिस्तान के आर्मी जनरल थे आयुब खान।
अब आज़ादी से पहले आयुब खान साहब ने km cariappa साहब के साथ काम किया था as a junior. K M cariappa साहब सीनियर थे और आयुब खान जो है वो जूनियर थे, तो वो उनको अच्छी तरीके से जानते थे। तो आयुब खान रेडियो में एक अनाउंसमेंट करवाते हैं। वो कहते हैं कि पाकिस्तान की सेना ने kc cariappa को गिरफ्तार कर लिया है, वो पाकिस्तान की कस्टडी में महफूज हैं। और फिर आयुब खान जो हैं वो एक प्रपोजल तैयार करते हैं। वो उस टाइम पर जो पाकिस्तान के हाई कमिश्नर थे इंडिया में, उनको कहते हैं कि आप पर्सनली जाइए, आप जाकर km cariappa साहब को मिलिए और उनको बताइए कि उनका जो बेटा है वो पाकिस्तान की कस्टडी में है, वो महफूज हैं, उनकी हेल्थ और सारी चीज़ें अच्छी हैं, उनका अच्छा देखभाल रखा जा रहा है। इसी के साथ वो ये भी कहते हैं कि क्योंकि kc cariappa km cariappa साहब के बेटे हैं, तो जनरल आयुब खान ने यह डिसीजन लिया है कि वो उनको रिहा करने के लिए तैयार हैं। पता है इस बात को सुनने के बाद field marshal km cariappa साहब ने क्या कहा? उन्होंने इस प्रपोजल को ठुकरा दिया, पोलाइटली ठुकरा दिया। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की कैद में जितने भी इंडियन सोल्जर्स हैं वो सभी के सभी सोल्जर्स जो हैं वो उनके बेटे ही हैं। और उन्होंने ये भी रिक्वेस्ट की पाकिस्तान हाई कमिश्नर को कि ये जो हमारे देश के सोल्जर्स आपकी कस्टडी में हैं वो सोल्जर्स हैं, उनको रिस्पेक्ट मिलनी चाहिए और उनकी अच्छी तरीके से आपको देखभाल भी करनी चाहिए, ये आपकी एक ड्यूटी भी बनती है। तो दोस्तों, अगर चाहते वो तो अपने बेटे को छुड़ा सकते थे, लेकिन नहीं, जितने भी प्रिजनर्स ऑफ वॉर थे वो सारे के सारे प्रिजनर्स ऑफ वॉर को, यानी कि जितने भी भारत के सैनिक पाकिस्तान की कस्टडी में थे, उनको अपने खुद के संतान की तरह देखने वाले ऐसे महान व्यक्ति थे km cariappa. उनको field marshal km cariappa भी कहा जाता है। भारत के पहले सेना प्रमुख, यानी कि आज़ादी के बाद first commander in chief of Indian army K M Cariappa. Bharat के अभी तक के इतिहास में सिर्फ दो लोगों को ही फील्ड मार्शल का रैंक दिया गया है। 1983 में km cariappa साहब को फील्ड मार्शल का रैंक दिया गया और सबसे पहले हमारे देश के जो फील्ड मार्शल हैं वो थे सैम मानेकशॉ साहब, जिनको 1973 में यह रैंक दिया गया था।
Now coming back to Cariappa साहब, उनका जन्म 28 जनवरी 1899 में हुआ था और आज 28 जनवरी है दोस्तों, तो आज हम उनको याद कर रहे हैं, एक महान इंसान को याद कर रहे हैं। और उनका जन्म जो है वो कर्नाटका में हुआ था। एजुकेशन की बात करें तो उन्होंने सेंट्रल हाई स्कूल जो मेदिकेरी में है वहाँ से अपना एजुकेशन किया। फिर हायर एजुकेशन के लिए वो प्रेसिडेंसी कॉलेज मद्रास गए। km cariappa साहब की सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि he is also known as a man for many firsts. बहुत सारी चीज़ें उनसे स्टार्ट हुई, जैसे कि वो आज़ाद भारत के सबसे पहले आर्मी चीफ बने, वह सैन्य परीक्षण के लिए चुने जाने वाले पहले भारतीयों में से एक थे। 1942 में किसी यूनिट की कमान संभालने वाले पहले भारतीय अधिकारी km cariappa साहब थे। उन्होंने द्वितीय विश्व युद्ध और 1947 के पहले भारत पाकिस्तान युद्ध में अपने सैनिकों का नेतृत्व किया था। He was the first to do it. उन्होंने जोजिला, द्रास और कारगिल पर सफलतापूर्वक कब्जा कर लिया और लेह के साथ एक लिंकअप स्थापित किया। आपकी स्क्रीन के ऊपर जो लोगो है, इंसिग्निया है, ये royal college of defence studies है, ये यूके में है। इसको पहले इंपीरियल डिफेंस कॉलेज कहा जाता था और 1947 में पहला ऐसा भारतीय, पहला ऐसा व्यक्ति जिनको इंपीरियल डिफेंस कॉलेज में ट्रेनिंग के लिए भेजा गया, तो that person was km cariappa साहब। इतना ही नहीं, इंडिया और यूएसए के रिलेशनशिप में सुधार लाने के प्रयास की प्रशंसा करते हुए उस समय यूएसए के जो प्रेसिडेंट थे हैरी ट्रूमैन, उन्होंने एक अवार्ड दिया, order of the chief commander of the legion of merit. यह बहुत ही रेयर अवार्ड है और पहली बार इंडिया के किसी जनरल को ये अवार्ड दिया गया था। It was km cariappa. 1953 में वे सेना से सेवानिवृत्त होते हैं। 1956 तक ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में उच्चायुक्त के रूप में उन्होंने सेवा दी। फिफ्थ में 1993 को 94 इयर्स की आयु में उनका निधन हो गया। हमारे देश के वीर शहीदों की तरह वो भारत के आसमान का एक सदा टिमटिमाता तारा बन गए। ये थे field marshal km cariappa. दोस्तों, अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक के साथ साथ कमेंट सेक्शन में जय हिंद भी लिख देना, मुझे पता चल जाएगा। वीडियो को दूसरे स्टूडेंट्स के साथ शेयर जरूर करें। I'll see you soon. God bless us all. जय हिंद।